नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही ख़ास टॉपिक के बारे में जो आप सभी के लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित होगा। जी हाँ, आज हम बात करेंगे लौंग के जोड़ों का ये खास टोटका आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खोल देगा। यह आज का टोटका आप सभी के लिए धन प्राप्ति एवं अन्य समस्याओं के लिए कई उपाय बताए जाते हैं, लेकिन ज्योतिषियों के अनुसार केवल लौंग के जोड़ों के खास टोटके किए जाएं तो आपकी किस्मत के बंद दरवाजे भी खुल जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो इस पर बहुत सारे लोगों को बिलीव होता है और बहुत सारे लोगों को नहीं होता है, बहुत सारे लोगों को ये अंधविश्वास लगता है, लेकिन ये उन्हीं लोगों के लिए वर्क करता है, वो भी साइकोलॉजिकली फैक्टर होता है जो अपने लिए करना चाहते हैं या जिनका इसमें बिलीव होता है। जिनका बिलीव नहीं तो हार्ड वर्क से अच्छा कुछ नहीं हो सकता, सफलता आपको एटलीस्ट हार्ड वर्क से ही मिलती है। जी हाँ, किसी भी ज़रूरी काम की शुरुआत में एक नींबू लें, उसमें चार लौंग गाड़ दें और ओम श्री हनुमते नमः मंत्र का 21 बार जाप करके उस नींबू को घुमाकर पश्चिम दिशा की तरफ श्री राम नाम लेते हुए, यानी कि भगवान श्री राम का नाम लेते हुए फेंक दें। ऐसा करने से आपके अंदर एक तो नींबू जो होता है वो निगेटिविटी को दूर भगाता है आपसे, इसलिए भी आपके मन को शांति मिलती है और निगेटिव एनर्जी आपसे दूर भागती है। पॉजिटिवली आप जब वर्क करना स्टार्ट करते हैं तो आपको सफलता मिलनी तय है। मन में या घर में अगर ज़्यादा झगड़े होते हों या नकारात्मकता ज़्यादा हावी रहती है तो जातक सुबह के देशी कपूर के साथ एक जोड़ी लौंग नियमित जलाए तो लाभ मिलता है। इसका साइंटिफिक रीजन भी है, अगर आप घर में कपूर के साथ लौंग जलाते हैं तो जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो घर से दूर भाग जाते हैं। किसी भी काम को सौ फीसदी सफल बनाने के लिए घर में दाई और मुड़ी हुई सूंड के गणेश जी का चित्र लगाएं, इसके आगे लौंग तथा सुपारी रखें और इसकी पूजा करें। काम पर जाते समय उसमें से एक लौंग को अपने साथ ले जाएं, आपका काम कभी नहीं रुकेगा, यानी कि हर वक्त आपका काम बन जाएगा। जी हाँ, आकस्मिक धन लाभ और रुका हुआ पैसा पाने के लिए कच्ची घाने के तेल में दो लौंग डालकर हनुमान जी की पूजा करें। आपको न केवल ज़बरदस्त धन लाभ होगा बल्कि आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा हम आपको कुछ ऐसे भी उपाय बता रहे हैं जिनको करने से हनुमान जी की अपार कृपा आप पर तुरंत प्राप्त होगी। जी हाँ, हनुमान जी के मंदिर जाकर के एक सरसों के तेल का और एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। इसके बाद वहीं बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। इसके ठीक बाद मंगलवार के दिन काले बंदरों को गुड़ और चना खिलाएं। जी हाँ, सुबह स्नान के बाद पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं और पूर्व दिशा की ओर मुंह करके तुलसी की माला से, राम की माला से एक आठ बार जाप करें। सात सप्ताह में आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, यानी कि मनोक्षा पूरी हो जाएगी। अगर आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो मंगलवार को काली उड़द एवं कोयले की एक पोटली बनाएं, उसमें एक रुपए का सिक्का रखें और पोटली को खुद पर से उसार करके किसी भी नदी में प्रवाहित कर दें। जी हाँ, आपको वारना है अपने ऊपर से उस पोटली को, इसके बाद नदी में प्रवाहित कर देना है। इससे शनि दोष का प्रभाव खत्म हो जाता है, आपकी सफलता आपके पास होती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।